शम्स, उसके गुनाहों की फहरिस्त एक तरफ जिसके बारे में लगातार आज तक अपने दर्शकों को जानकारी देगा, लेकिन दूसरी तरफ उसका रसूख भी राजनीति की दुनिया में रहा है। अब चूंकि उसकी मौत को लेकर परिवार की ओर से कई तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं, किस तरह से देख रहे हैं शम्स आप इसको, और आपकी बातचीत हुई है, क्या जानकारी निकलकर सामने आई है?
देखिए, जैसा कि मैं अभी बता रहा था चित्रा की जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर है प्रशांत कुमार, उनसे मेरी बात हुई और उन्होंने यही कहा, मौत की उन्होंने कंफर्मेशन दी, लेकिन उन्होंने कहा कि जो फाइनल है वो अस्पताल जो बांदा मेडिकल कॉलेज है वहाँ के डॉक्टर इस बारे में अपनी रिपोर्ट देंगे और उसके ज़रिए ये बताएंगे। लेकिन अगर आज की आपको बात बताऊं, आज शाम mukhtar ansari jail के अंदर भी रोज़ा रख रहा था और आज रोज़ा खोलने के बाद जब उसने रोज़ा तोड़ा उसके बाद से ही उसकी तबीयत बिगड़नी शुरू हो गई और फिर उसके बाद उसे फ़ौरन जब वहाँ के पहले अस्पताल जो जेल के डॉक्टर हैं उन्होंने देखा, फिर उसके बाद उन्होंने रेफ़र किया और फिर बांदा मेडिकल कॉलेज ले जाया गया। इससे पहले एक हफ्ते पहले की बात है, 19 मार्च को भी mukhtar ansari की तबीयत बिगड़ी थी और फिर 21 को भी तबीयत बिगड़ी थी और उसके बाद उसका इलाज हुआ था। लेकिन तब तक ये लगा था कि शायद क्योंकि कई चीज़ें थी, लूज मोशन भी हो रहा था, वोमिटिंग भी हो रही थी, पेट में दर्द भी था जिसकी शिकायत थी, जिसकी वजह से इलाज हुआ। लेकिन आज रोज़ा खोलने के बाद शाम करीब छः बजकर पैंतीस या चालीस मिनट की ये बात है, जेल ऑफिशियल के हिसाब से जब तबीयत बिगड़ी उसके फ़ौरन बाद mukhtar ansari को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसकी हालत तभी ख़राब हो गई थी। डॉक्टरों ने देखा, जो मेरी जानकारी है वो ये है कि अस्पताल पहुंचने के कुछ देर के बाद ही mukhtar ansari की मौत हो चुकी थी। इससे पहले 2018 में भी mukhtar ansari को दिल का दौरा दौरा पड़ा था और तब भी वो बांदा में था और बांदा मेडिकल कॉलेज में ले जाया गया था और फिर वहाँ इलाज हुआ, लेकिन फिर वापस उसको पहुँचा दिया गया। और ये वो दौर था जब mukhtar ansari उससे पहले पंजाब की जेल में बंद था, जिस, जिसके बाद फिर यूपी सरकार उसे कानूनी लड़ाई के बाद यूपी लेकर आई थी। मुख्तार के परिवार की तरफ से इल्ज़ाम लगता रहा जब जब मुख्तार बीमार पड़ा कि उसको कोई स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, हालांकि इस बात की कभी पुष्टि नहीं हुई। लेकिन मुख्तार की तबीयत जब से वो पंजाब से यूपी पहुंचा था उसके बाद से उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार लगातार बिगड़ने की बात कर रहे थे। अभी लास्ट वीक मुख्तार के जो भाई हैं सांसद अफजाल अंसारी, वो बांदा मेडिकल कॉलेज में मिलने के लिए भी गए थे और बाहर निकलने के बाद उन्होंने कहा था कि mukhtar ansari का चेहरा और बदन, पेट ये सब कुछ सूजा हुआ है और तब भी उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया था कि शायद स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। लेकिन जो यूपी पुलिस के ऑफिशियल से मेरी बात हुई है, जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर उनसे मेरी बात हुई है, उनका कहना है कि मुख्तार को दिल की दिक्कत की पुरानी शिकायत थी, 2018 से थी, तब भी इलाज हुआ था और वो इलाज चल रहा था। और आज की भी जो अभी तक बात आ रही है, जो, जो जेल के स्टाफ ले गए और जो शुरुआती डॉक्टरों ने देखा, उनका यही था कि ये मामला शायद हार्ट अटैक का है। लेकिन जाहिर सी बात है ये मामला एक कैदी की मौत का है, अस्पताल में मौत हुई है, परिवार वालों के इल्ज़ाम है, तो फिर इसकी पोस्टमार्टम भी होगी। अगर स्लो पॉइजन की बात है तो विसरा की जांच भी आएगी और विसरा की जांच में सारी चीज़ें सामने आ जाती है। लेकिन हाँ, यह है कि जब तो शाम तक, मतलब एक घंटा पहले तक जिस बात को लेकर एक सस्पेंस बना हुआ था, अब यूपी पुलिस और बाकी लोगों की तरफ से लगभग ये कंफर्मेशन हो चुकी है कि mukhtar ansari की मौत हो चुकी है।